कतर की मस्जिद में समय पर नहीं पहुँचे इनाम तो कर्मचारी ने आगे बढ़ कर संभाला जिम्मा वीडियो इंटरनेट पर वाइरल कतर में गैस स्टेशन के एक कर्मचारी का खुत्बा पहुँचाने का ये वीडियो वाइरल हो गया है इमाम के समय पर ना आने के बाद कतर तोर पर वो आगे बढ़ा खुत्बा देने वाले शक्स का नाम अब्दुल रशीद बताया जा रहा है और वो यूगान्ना का रहने वाला है वीडियो के वाइरल होने के बाद कतर के लोगों ने उन्हें बेशुमार तोफे दिये हैं और उन्हें समय पर खुत्बा देने के लिए शुक्रिया कहा इल्म फीड द्वारा साजह किये गए इस वीडियो को लोग अपने अपने नजरिये से देख रहे हैं एक शक्स ने वाइरल वीडियो पर प्रतिक्रिया देते हुए लिखा इसमें ऐसा नया क्या है अलग अलग प्रोफेशन्स से जुड़े बहुत सारे मुसल्मान इसलामिक नौलेज रखते हैं एक और शक्स ने लिखा अगर इतना ही आसान है तो आप खुतबा देकर दिखाईए इसलाम की नौलेज रखना और अर्बी भाशा फराटे के साथ बोलना बहुत अलग है एक भाई ने वीडियो को देखने के बाद कहा मुझे इन देशों के बारे में एक बात बहुत खास लगती है इससे कोई फर्ट नहीं पड़ता कि शक्स अरब है या गयर अरब दाढ़ी के साथ या विना दाढ़ी के आगे आते हैं और इबादत को अंजाम देते हैं इन देशों में कोई भी शारेरिक रूप विश्वास संप्रदा या पवित्रता और सुन्दता पर सवाल नहीं उठाता बस मुसल्मान देखकर उसे फॉलो करते हैं एक और भाई ने कहा अल्ला का दीन जाती कलर या दौलत को तरजीह नहीं देता बलके इसलाम की मानिता और नौलेज को तरजीह देता है एक और भाई ने वीडियो देखकर कहा माशालला दीन इसलाम सीखना हर इनसान की जिम्मेदारी है केवल उलेमाओं की नहीं है सोशल मीडिया पर कतर के बताए जा रहे इस वाइरल वीडियो को आप कैसे देखते हैं हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राइज जरूर दें साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन जरूर दबाएं जिस से खबर की अपडेट आप तक पहुंचे